तो गाइस पहले हम लोग इस वीडियो में बात कर लेते हैं बिग बॉस के बारे में। शायद आप लोगों को पता होगा रिसेंटली बिग बॉस में सभी कंटेस्टेंट का घर वाले आए थे। तो क्या जिया का मॉम उस टाइम मनीषा को इंसल्ट किए? कल जब सभी लोग किचन में थे तब जिया का मॉम मनीषा के बारे में बोली कि उसका दिल और दिमाग से कनेक्शन नहीं होता, सिर्फ बोलते जाओ बोलते जाओ। उसके ऊपर रिएक्ट करते हुए मनीषा बोली कि ये मेरे बारे में बात हो रही है। तब जिया का मॉम बोली हाँ बोलते रहो बोलते रहो बोलते रहो, आपके बातें सुन के मैं सोती हूँ। उसके ऊपर रिएक्ट करते हुए मनीषा बोली आप लोगों को अच्छा लगता है, है ना? तब जिया का मम बोली थोड़ी लंबी होती है, पांच पन्नों का होता है। और उस टाइम इस बात के ऊपर बेबी का और पूजा भट्ट हंस रही थी। फिर जिया का मम बोली थोड़ा कम करना और कुछ नहीं। उसके बाद उन्होंने जिया को बोली जब ऐसे पांच पन्नों का भाषण स्टार्ट होता है तब मैं म्यूट कर देता हूँ। इसके ऊपर रिएक्ट करते हुए बहुत सारा लोग बोल रहे हैं कि जिया का मम मनीषा को इंसल्ट किया है। बाकी आप लोग अगर वो वाला पार्ट देखा तो उसके ऊपर आप लोगों का ओपिनियन क्या है कमेंट करके जरूर बताना। तो जिया के मॉम के बाद पूजा भट्ट के तरफ से उनका पापा Mahesh Bhatt आए थे। घर के अंदर आते ही उन्होंने elvish yadav को बहुत ज्यादा अप्रिशिएट किया। उन्होंने एल्विश को बोला कि दिल मेरा रोया जब तूने उस दिन रोया था, बहुत हिम्मत वाला बच्चा है तू। और बिग बॉस हाउस से जाते जाते और एक बार Mahesh Bhatt elvish yadav को बोले कि हिम्मत वाला आदमी है तू बेटा, सलाम तेरे को। Mahesh Bhatt के बाद बिग बॉस में आए थे elvish yadav का पापा। elvish yadav सोचे थे कि उनका मम्मी आएगी, लेकिन उनका पापा आए। अगर आप लोग elvish yadav को फॉलो करते हो तो आप लोगों को पता होगा उनका पापा ज्यादा कैमरा पे नहीं आते, इसलिए एल्विश सोचा था कि उनका मम्मी आएगी। elvish yadav उनके पापा को देखते ही वो बहुत ही ज्यादा इमोशनल हो गए थे। मनीषा उनके पापा को देखते ही बोला ससुर जी, जिसके ऊपर रिएक्ट करते हुए elvish yadav बोला ये क्या बोल रही है तू। तो गाइस क्या आप लोगों को पता है elvish yadav का नंबर उनका पापा किस नाम से उनके फोन में सेव करके रखा है? elvish yadav उनके पापा fukra insaan और मनीषा जब बात कर रहे थे तब उनका पापा बोले कि एल्विश मेरा दिल का धड़कन है, मेरे फोन पे इसका नंबर my heart beat नाम पे सेव है। वो लोग जब बैठ के बात कर रहे थे तब elvish yadav उनके पापा को पूछा कि बाहर क्या चल रहा है, लेकिन elvish yadav का पापा कुछ नहीं बोला। तो इस सब के बाद जब elvish yadav का पापा घर से जा रहे थे तब मनीषा उनको बोली कि मैं एक गाना सुनाना चाहती हूँ। और फिर मनीषा बोली सुनो ससुर जी सुन लो मेरी बात, आपका बेटा लाएगा मेरे घर ही बारात। जिसके ऊपर रिएक्ट करते हुए elvish yadav का पापा मनीषा को थोड़ा सा रोस्ट कर दिया। उनका पापा बोले कि देख लो कभी सनम बेवफा गाना गाना पड़ेगा। अब बात कर लेते हैं fukra insaan के बारे में। तो जब fukra insaan उनके मम्मी के साथ बैठ के बात कर रहे थे तब उन्होंने बोला कि मेरा बहुत क्लियर है, मैं बिग बॉस से जो भी जीतूंगा वो वीडियोस पे इन्वेस्ट करूंगा लोगों के भला के लिए। fukra insaan एक टॉपिक भी सोच के रखे हैं कि वो किसी अनाथ बच्चे को एडॉप्ट करेंगे और फिर उसका एडुकेशन का खर्चा उठाएंगे। अब बात कर लेते हैं ashish chanchlani के बारे में। तो अभी ashish chanchlani का एक फेक कमेंट बहुत ज्यादा वायरल हो रहा है। उस कमेंट में लिखा हुआ है कि बिग बॉस वाले टीआरपी के लिए कुछ भी कह देते हैं, मुझे इसलिए ऐसे शो से ज्यादा कुछ खास नहीं लगते। I know एल्विश ने गलत बोला, पर इन चीजों में उसकी मॉम को ले आना ये चीज बहुत अजीब लगी। बाकी सलमान भाई ने जो भी चीज एल्विश को समझाए है वो भी सही थी, पर ये शोज ऐसे ही स्क्रिप्टेड बेस पर ही चलते ताकि विनर उसे बनाया जा सके जिसे ये बनाना चाहता। इसी फेक कमेंट के ऊपर रिएक्ट करते हुए ashish chanchlani इंस्टाग्राम स्टोरीज में लिखे, there is a news going around about me commenting something on Bigg Boss on Instagram.
Just letting you all know it was not me. It's a fake account that is verified on Instagram has my DP and has a N missing from my username. Please confirm your source before making news. Again check the username clearly before spreading fake news. I have never ever indulged in controversial news or commented my opinion on things I have no knowledge of. Please do not, I respect. Do not believe anything you see on internet. अब बात कर लेते हैं सौरभ जोशी के बारे में। तो गाइस क्या सौरभ जोशी उनके चीजों का शो ऑफ करते हैं? उसी के बारे में सौरभ जोशी उनके रिसेंट ब्लॉग में कुछ ये कहा।
गाइस ये मत सोचा कि मैं शो ऑफ कर रहा हूँ महंगे जूते दिखा के। एक्चुअली पीयूष के पास, साहिल के पास, चाहे मेन तो चाचा जी और पापा के पास बिल्कुल भी कोई जूते नहीं थे अच्छे वाले, वो पुराने से डालते थे, वो चुभने वाले, तो वो मेरे को अजीब सा लगता था, इसलिए मैंने सबके लिए मंगा दिए, अपने लिए भी एक जोड़ी मंगा दिए थे। और आप लोग के साथ में सब कुछ शेयर करता हूँ, मैं जो भी चीज़ें लेता हूँ तो मैं आपको दिखा देता हूँ कि हाँ ये ले रहा हूँ, यहाँ से ले रहा हूँ, तो जो भी है रियल मैं आपको दिखा देता हूँ। ये मैं सोचता कि शो ऑफ कर रहा हूँ। अगर मुझे शो ऑफ ही करना होता ना, मैं बहुत कुछ कर सकता था गाइस। इवन मैं देखो, मैं कंफर्ट जोन में भी रहता, मैं अपने अभी तक अपने पाँच छः साल पुराने इस छोटे से बेड में रहता हूँ, यहाँ मैं पूरा फिट नहीं हो पाता, मेरे पैर बाहर निकलते हैं इसमें। मैं कंफर्ट जोन से बाहर ही रहने की कोशिश करता हूँ जितना हो सके, ताकि अच्छे से काम कर सकूँ। बिकॉज कंफर्ट जोन में चला गया ना भाई, फिर, फिर मैं काम नहीं कर पाऊँगा, डेली व्लॉग नहीं कर पाऊँगा। इवन मैं तो ये चेयर भी यूज़ नहीं करता, ये मम्मी पापा के लाया था तो वही यूज़ करते हैं कंफर्ट के लिए, मैं यूज़ नहीं करता।
तो गाइस ऐसे ही इंटरेस्टिंग news के लिए चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।